अगर कभी एक्जाम में आपको HCF निकालना पड़े और नमबर बड़े रहे हैं तो कैसे निकालेंगे हमारे सामने माली जी तीन नमबर लिखे गए हैं HCF निकालना है क्या करेंगे ऐसे कोई भी दो नमबर ले लिए जिनके बीच का डिफरेंस कम आपको दिख रहा है जैसे मै जेखूं 576 और यहाँ पे 896 और 960 अगर मैं देख रहा हूँ इनके बीच का डिफरेंस है काफी कम है बाकी के तुलना में तो यह कितना आ जा रहा है 64 अब जो इन तीनों नमबर का HCF होगा या तो यही नमबर होगा या तो इसी का कोई फैक्टर होगा तो चेक कैसे करेंग बाई 64 को आप डिवाइट कर दिए 576 से 960 से और 896 से और आपको पता चल जाएगा वे 64 इन तीनों को ही काट रहा है मतलब यही इसका HCF है उसका सही जवाब आपके सामनी क्या जाएगा 64 और अगर आपको यह तरीका समझ में आया है तो आपको मैं कोशन देता हूँ आप ब